हेलो फ्रेंट्स कैसे हैं आप लोग फ्रेंट्स आज हम डिसकस करने वाले हैं कि प्रसुती की अवस्था आप सोच रहोंगे प्रसुती होता क्या है तो फ्रेंट्स अब भी आप होस्पिटल में बिजिट करते होंगे तो आपने देखा होगा कि जहां पे हमारा बच्चा बाहर आजाए और जो वेजाइनल व्लीडिंग होना बंध हो जाए तहां तक हमारी प्रसुती की अवस्था होती है अगर हम इसके बारे में अच्छे से जान रहे होंगे हमें पता होगा तो कहीं ना कहीं हम अपने मा और बच्चे को बचा सकते हैं क्योंकि मैंने बहुत सार को उनको दर्द सुरू होता है और जो वो समय है जो एक निश्ची तवदी हमारे प्रसुती की अवस्था की वह बढ़ जाता और महिला या बच्चे को दिक्कत हो जाती है तो ऐसा ना हो इसलिए आज इसके बारे में हम लोग जानते हैं अगर आप मेरे वीडियो पर पार अवस्था की निश्चित समय होता है अगर वह समय पार कर गया और बच्चा अभी नहीं हुआ या वह अवस्था क्रास्थ नहीं हुआ तो जान लीजे कि हमारी जो महिला वह जोखीं की तरफ बढ़ रहे यह महिला को कॉई कॉम्प्लिकेटेड़ है इसलिए ऐसा हो रह होता है और यह कम से कम जो इसका समय वह आठ से बारे घंटे हैं अगर बारे घंटे की ओपर हो जा रहा है महिला को दर्द भी है गर्भासाय का मूँ भी खुल गया बच्चा बाहर नहीं आ रहा है तो यानि कि कहीं न कहीं कोई कॉम्प्लिकेटेड महिला दिक्कत में है जो समय क्या है आठ से बारे घंटे जो हमारी दूसरी अवस्ता होती है दूसरी अवस्ता में क्या होता है कि गर्भासाय का मूँ खुलने से लेकर बच्चे का सरीर बाहर आने तक और बच्चे का सरीर पहले सिर फिर कंधा उसके बाद पूरी सरीर बाहर निकलता है यह हमारी सब्सक्राइब होगे कि लेवर रूम में जाने के बाद महिला दो घंटे धाई गंटे बच्चा नहीं हो पाता है तो यह होता कि नहीं नहीं को शिप्ट करो बच्छा नहीं निकल रहा है या बच्चा मोटा है यह दिक्कतैं तो यह गंटें से अगर जादा हुआ तो फिर दिकत बढ़ सकती है तो इसकी जो अवदिय सिर्फ एक घंटा है नेक्स जो है तीसरी जो अवस्था है उसमें क्या होता है प्लेसिंटा का बाहर आना होता है जब तक बच्चा आने के बाद प्लेसिंटा अगर बाहर आ रहा है और वह भी 20-30 मिनट के अंदर अगर 20-30 मिनट से ज्यादा हो रहा है तो कहीं न कहीं वह महिला कॉम्प्लीकेटेड है उसको दिकत है आप यह भी सोच रहे कि मैंने डायरी ले रखिए तो यह मेरे ट्रेनिंग के डायरी है जो हम लोगों को बताया जाता है ताकि मैं फिल डेबल पर अपनी संगिनी को अपनी आसा को वही सारी चीजे पहुचा पाऊं वही सारी चीजे बता पाऊं जो हमें उपर से इस्टेट लेबल से पता चलती है तो फ्रेंट्स यह सारी चीजे जो मैं आपको बता रही हूं यह इस्टेट लेबल की चीजे हैं और यह पूरे इस्टेट में चल रही है वही मैं आपसे ड गंटे-बात कगर आने के दो गंटे बात तक बच्चा Hang वने के बाद जो ब्लीडिंग होतीए वो बंध गर जाया हमारे घर्भास ही खुला रहता उसका संकुचन रहतीए को बंध होने लगे जब ऐसा हो जाता तब हमारी जो है प्रसुती की जो चारों अवस्था है वो खतम होती है उसके बाद फिर हम लेबर रूम से बाहर आते हैं और दूसरे रूम में सिफ्ट किये जाते हैं तो इसलिए मैं आप लोगों को बता रही हूं यह जानना इसलिए जरूरी है क्योंकि आप कलती ना कर लाइक करें मिलते हूं नेक्स्ट वीडियो में थैंक्यू सू मच्छ झाल मिलते हैंक करें लाजी नेक हैं क्योंकि आते हैं क्योंकि कर दिक्निस्टाणा थोलोगों जरूदा रही हैंा